हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल Info Govt Jobs पर। दोस्तों यहाँ पर इंडियन रेलवेज़ के एम्प्लॉयज़ को मिलने वाले Pass PTO की जो फैसिलिटी है उसके नए नियम है वो जारी किए गए हैं Railway बोर्ड के लेटर के अनुसार। तो यहाँ पर अब आपका जो पाँच महीने वैलिडिटी होती थी Pass PTO जब आप जनरेट करते थे, उसके अगले आने वाले पाँच महीने में आप उसके ऊपर टिकट या रिजर्वेशन है वो कर सकते थे, वो यहाँ पर अब बदल चुका है। अब जो नए नियम हैं वो आपको जानने ज़रूरी हैं, क्योंकि वैसे भी फेस्टिवल टाइम आ रहा है या फिर आगे इन फ्यूचर ये काम की आपकी जो इन्फॉर्मेशन है वो आने वाली है। तो स्टार्ट करते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि ऐसी ही इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचती रहे। तो यहाँ पर Railway बोर्ड ने लेटर जारी किया गया है आपकी 25 अक्टूबर 2024 की डेट में, और इसमें यहाँ पर सब्जेक्ट देख सकते हो आपका जो ये लेटर है ये जारी किया गया है जनरल मैनेजर सभी को, D G S, C O या फिर आपके जो ऑल इंडियन रेलवेज या फिर आपका प्रोडक्शन यूनिट हो या फिर सी टी I हो, सभी को यहाँ पर यानी कि सभी Railway एम्प्लॉयज़ के ऊपर ये लागू होगा, जो कि एक ग्यारह दो हज़ार चौबीस से आपका लागू होने वाला है, यानी कि आने आग, आगे आने वाले चार पाँच दिन के बाद में नए नियम है वो लागू हो जाएंगे। अब इसमें जो सब्जेक्ट दिया गया है validity period of provisional pass आपका जो मिलते हैं, इसके बाद में पोस्ट रिटायरमेंट जो पास मिलते हैं रिटायरमेंट के बाद में वो पास है, या फिर विडो पास है आपका जो मिलता है वो पासेस हैं, या फिर आपके जो PTO हैं, ये सभी के ऊपर ये चीज़ें लागू होंगी। पहले पाँच महीने थी वैलिडिटी, और अब यहाँ पर आपका जो इन्होंने रेफरेंस दिया है Railway बोर्ड का लेटर का, जो ए आर पी आपका निकाला गया था, आपका एडवांस रिजर्वेशन पीरियड जो था, जो था वो आपने देखा होगा। यहाँ पर Railway ने पहले चार महीने पहले आप टिकट कर सकते थे किसी ट्रेन में, वो घटा के आपके दो महीने कर दिए थे। तो वो सामान्य यात्रियों के लिए थी वो सब चीज़ें, बट यहाँ पर उसको लेकर जो आपकी जो है Railway एम्प्लॉयज़ की भी क्वेरी आ रही थी Railway बोर्ड के पास कि आपकी जो है Railway एम्प्लॉयज़ का जो पास की जो लिमिट है वो यहाँ पर कम या ज़्यादा है या फिर वही होगी। तो इसी के संदर्भ में यहाँ पर ये लेटर है जारी किया गया है। तो इसमें आप देखोगे तो नंबर वन जो आपका पॉइंट है, और इसमें एक नंबर पे तो यहाँ पर यही बताया गया है कि 120 दिन से घटा के आपकी 60 दिन कर दी गई थी जो लिमिट। उसके बाद नंबर दो के अंदर इन्होंने दिया है आपका पैरा टू के अंदर जो Railway बोर्ड का लेटर है उसमें आपका जो, जो finance directory of ministry of Railway के द्वारा जो जारी किया गया है उसके नियमानुसार इन्होंने बताया है कि जो पहले के जो नियम थे जिसमें पाँच महीने की वैलिडिटी रहती थी, वो नियम आपके इस प्रकार हैं कि अगर आप यहाँ पर जो, जो चार महीने अगर टिकट पहले बुक करवाते थे तो उस नियम के अकॉर्डिंग आपका एक महीना ज़्यादा Railway एम्प्लॉयज़ को दिया जाता था, यानी कि पाँच महीने की वैलिडिटी थी आपकी। तो अब आपकी जो रिजर्वेशन का जो टाइम पीरियड है वो आपका घटाकर कर दिया गया है दो महीने। तो उस हिसाब से अगर हम देखें तो एक महीना एक्स्ट्रा इसमें जोड़े तो तीन महीना आपका बनता है कि तीन महीने आपके पास PTO की वैलिडिटी रहेगी। बट उस नियम के अकॉर्डिंग आपकी जो है पैरा टू के अंदर Railway बोर्ड का जो लेटर है उसके अंदर मेंशन है कि जो यहाँ पर आपकी एडवांस रिजर्वेशन पीरियड है वो यहाँ पर जो भी होगा जो Railway बोर्ड निर्धारित करेगा उसके एक महीने से ज़्यादा आपका Railway बोर्ड को आपका जो Railway के एम्प्लॉयज़ हैं उनको दिया जाएगा, परंतु ये मिनिमम चार महीने होगा, यानी कि चार महीने से कम नहीं होगा। और इसके बाद में जितना भी Railway बोर्ड है वो यहाँ पर रिजर्वेशन का टाइम देगा, उससे एक महीने ज़्यादा होगा, यानी कि पहले चार महीने था तो पाँच महीने आपका हो गया। अब आपका दो महीने रिजर्वेशन आपका पहले होगा, तो आपका अब जो नियम के अनुसार आपका वैसे तीन महीने बनता है, बट यहाँ पर जो मिनिमम लिमिट है वो चार महीने की है। तो अब आपके जो Pass PTO होंगे नए, जो एक आपका नवंबर के बाद में आप अप्लाई करोगे तो उसके ऊपर जो लिमिट है वो आपकी चार महीने की लागू होगी, यानी कि चार महीने तक आप उसके ऊपर टिकट या फिर आपकी जो है रिजर्वेशन है वो कर सकते हो। तो ये यहाँ पर नियम में बड़ा बदलाव है, तो आप ज़रूर आपके नज़र में होनी चाहिए चीज़ कि आप Pass PTO कर रहे हो उसके चार महीने के अंदर अंदर आपको टिकट करनी है, नहीं तो वो कैंसिल हो जाएगा। बाकी यहाँ पर Pass PTO अब काफ़ी ईजी कर दिए गए हैं, अब यहाँ पर अप्रूवल लेने की ज़रूरत नहीं होती है आपकी। अब आप डायरेक्ट अप्लाई करते हो, तुरंत आपका पास या PTO है वो इश्यू हो जाता है, उसके बाद तुरंत आप उस पर टिकट कर सकते हो। तो ये यहाँ पर बड़ा बदलाव है। बाकी आपको इन्फॉर्मेशन कैसी लगी नीचे कमेंट कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।